गुरू ब्रह्मा, गुरू विश्णू, गुरू देवो महिश्वरा, गुरू साक्षात परब्रह्मा, तस्मई श्री गुरु वे नमा संस्कृत के इस श्लोप में गुरू को ही ब्रह्मा, विश्णू और महिश का दर्जा दिया गया है डॉक्टर सुशील चन्द गुपता भी ऐसे ही गुरूओं में से एक हैं जिनके जीवन का एक ही धिये है आदर्श समाज का निर्मान जिसमें संसकार का समावीश हो ज्यान का प्रसार हो और सकारात्मक्ता से भरने वाले मुल्यों का भरोसा हो आगरा शहर में डॉक्टर सुशील चन्द गुपता रियल स्टेट सेक्टर में एक बड़े नाम है और प्रल्यूड स्कूल के संस्थापक हैं पिछले दो दशक से ज्यादा समय से देश के भविश्य को समारने के मिशन में जुटे हैं आगरा में मौझूद विश्वस्तरिय सुविधा वाला ये प्रल्यूड स्कूल दो हजार दो में डॉक्टर सुशील चन्द कुपता का लिया गया वो संकल्प है जो सिध्धे की ओर बढ़ रहा है मजबूत पारिवारिक प्रश्ट भूमी से आने वाले डॉक्टर सुशील चन्द कुपता के लिए प्रल्यूड सिर्फ इक स्कूल नहीं बल्कि सपनों को पर देने का साधन है संभावनाओं से भरे भविश्य में मोल्यों के साथ सफलता का मंत्र देने वाला संस्थान है प्रल्यूड का अगर आप डिशनरी में मतलब समझेंगे तो बिगनिंग है और स्कूल जो है वो एक बिगनिंग है एक बच्चे के लिए और इस बात का हम बहुत ख्याल रखते हैं कि बच्चे की ग्रोथ के दिये बहुत जरूरी है कि हम उसकी लाइकिंग को समझें और उसको अपनी बात समझाए डॉक्टर सुशील चंद ने जो परेशानिया अपनी पढ़ाए के दोरान झेली थी प्रिल्यूड स्कूल के जरिये ये सुनिश्चित किया कि आगे किसी को भी वैसी दिक्कत ना हो जो मेरे जमाने में मैं पढ़ता था तो मुझे परेशानी होती थी तो मैंने उसको दूर करने की कोशिश की कि हम 35 बच्चे से जादा किसी एक क्लास में नहीं रखेंगे तूसरा मेरे को ये लगा कि हम प्राइवेट टूशन को खतम करें जो कि हमारे जमाने में हमें प्राइवेट टूशन देना जरूरी था और उसकी वज़े से मैं ये तो नहीं कहूंगा लेकिन ऐसा भी होता था कि टीचर्स कम पढ़ाते थे जिससे कि बच्चे प्राइवेट टूशन में आके पढ़ें तो मैं बड़े धमंड के साथ कह सकता हूँ कि मेरे स्कूल की एक भी टीचर मेरे स्कूल के बच्चों का प्राइवेट टूशन नहीं आगरा का प्रल्यूट स्कूल आज पूरे उत्तरप्रदेश में एक आदर्श निजी स्कूल के तौर पर मश्रूर है तो इसकी कई वज़ा है यहां का विशाल कांपस, आधुनिक सुविधाएं, समर्पित सिक्षक, सरल प्रबंदन और छात्रों को कुछ कर गुजरने के जजबे से भरने वाला वातावरण सीसी टीवी के जरीए बच्चों के सुरक्षा का पूरा खयाल लगा जाता है इसका नतिया यह कि स्कूल का रिजल्ट सौंफेजदी रहता है हम यह चाहते हैं कि बच्चे अच्छे महल में पढ़ें क्योंकि उनके लिए पढ़ाई के साथ साथ ओवरॉल डवलप्मेंट भी बहुत जरूरी है हमारे हां 100% रिजल्ट 10th में और 12th में रहता है जो कि बोर्ड के एक्साम साथ है भले ही प्रल्यूट स्कूल में जादतर बड़े घरानों के बच्चे पढ़ते हैं मगर पैसों के अभाव में किसी प्रतिवाशाली बच्चे का भविश्य ना परबाधू यहां इस बात का भी ध्यान रखा जाता है खास्तोर से उन बच्चों को रियायत ती जाती है जिन्होंने ब्रेस्ट कैंसर की वजह से अपनी मा को खोया क्योंकि मकसद कारोबार नहीं कल्यान है यही एक स्कूल है जो हर तरह की स्कॉलरशिप देता है हमारे यह 90% अगर आपके 10th में आ गए और 94.9 तक हम आपको 11,000 रुपे साल जो है दो साल तक यानि 11,12 तक देते हैं अगर आपके 95 या उससे उपर आए तो 22,000 रुपे देते हैं उसके अलावा अगर CBSC में टीचर किसी स्कूल में पढ़ाती है तो उसको डिसकाउंट मिलेगा अगर आप SCSC, OBC हैं तो उनको डिसकाउंट मिलेगा भगवान ना करें किसी वज़े से अगर SINGLE मदर हैं चाहिए वो विडो होए या SEPARATED है तो उनके बच्चे को डिसकाउंट मिलेगा अगर बच्चे के पेरेंट्स किसी सर्विसमें हैं यानी आर्मी में हैं या Air Force में हैं तो उनकी बच्चों को भी डिसकाउन में लेगा 4 जनवरी 2020 को मेरी बिटिया की डेथ हो गई थी ब्रेस्ट कैंसर से तो मैंने एक मुहीम चला रखा है और जितने भी ब्रेस्ट कैंसर से अगर किसी बच्चे की मा की डेथ हुई है तो वो प्रिल्यूड में आके फ्री ओफ कॉस्ट पढ़ सकता है और बारवी तक पूरा खर्चा हम उसका देते हैं हम एक भी पैसा उससे में करते हैं शिक्षा का मंदिर तब बनता है जब प्रतिभा की पूजा होती है ज्यान का प्रसाद छोटे बड़े हर किसी को मिलता है और जहां नैतिक मोल्यों को अमोल्य समझा जाता है ऐसा ही शिक्षा का मंदिर आगरा समीत पूरे प्रदेश के लिए बन चुका है प्रल्यूड स्कूल